hello friends, आज का हमारा टॉपिक है uniform distribution. Uniform distribution को हम लोग rectangular distribution भी बोलते हैं। uniform distribution और rectangular distribution. तो uniform distribution में क्या होता है? तो इसमें क्या होता है, a random variable x is said to have a uniform distribution और इंटरवल दिया हुआ है ए से बी। If इसका जो है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, अगर इसका पीडीएफ होगा f x equal to 1 by b minus a और इंटरवल है ए और बी और एक्स, तो a less than x less than equal to b, मतलब एक्स जो है ए और बी के बीच में बिलोंग करता है, और ज़ीरो होगा अगर इस कंडीशन से कुछ और हुआ तो ये हो जाएगा f x equal to 0। तो ये है uniform distribution. इसका मीन और वेरिएंस क्या होगा? मीन, इसका मीन का फॉर्मूला क्या होता है? मीन यानी कि expectation of x equal to होता है, जैसे कि हम लोग जानते हैं, minus infinity to plus infinity x into f x। तो minus infinity to plus infinity, और हम लोग का uniform distribution है और हम लोग का कंडीशन ये है। तो इसमें क्या होगा, जिस तरीके से लाइन पे देखेंगे तो ये है माइनस इन्फिनिटी, ये है प्लस इन्फिनिटी, ओके, ये है ए, ये है बी और इसके बीच में एक्स बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो पहले जो है ये वाला केस को लेंगे, फिर इन दोनों के बीच को लेंगे, फिर इसको लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे लेंगे माइनस इन्फिनिटी टू ए, मतलब minus infinity to a x into f x plus a से b, a to b x into f x plus integration of b to infinity, b to infinity x into f x, ये हो जाएगा। अब क्या देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच में अगर रहेगा x, ए और बी के बीच में, तो होगा value 1 by b minus a, और अगर कुछ और रहा तो 0। तो यहाँ देख रहे हैं इन दोनों के बीच में तो नहीं है, ये कुछ और केस है, तो यहाँ पे 0 ले लेंगे, ये हो जाएगा 0। एफ एक्स का वैल्यू 0 हुआ तो पूरा 0, ठीक है। इन दोनों के बीच में है, मतलब ये वाला वैल्यू एफ एक्स का वैल्यू हो गया 1 बाई बी माइनस ए, तो integration of a to b x into 1 by b minus a plus यहाँ पे क्या है बी से इन्फिनिटी, मतलब यहाँ पर भी 0 होगा, ठीक है, बी से इन्फिनिटी वाले में भी 0, तो एफ एक्स का वैल्यू 0, मतलब ये पूरा 0, तो यहाँ पर भी ये 0। अब इस इंटीग्रेशन बहुत सिंपल इंटीग्रेशन है, इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे dx भी लेंगे, सब में dx लेंगे एक्चुअली, dx, ठीक है। तो सब 0 हो गया, ये बचा, इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो 1 बाई बी माइनस ए है और dx के साथ है, तो ये कांस्टेंट बाहर आ जाएगा 1 बाई बी माइनस ए, और ये x का जो इंटीग्रेशन क्या होगा x square by 2, और लिमिट है a to b, a to b, तो इसका वैल्यू हो जाएगा 1 बाई बी माइनस ए, और यहाँ पुट करेंगे 1/2 जो है बाहर आ गया 2, और एक्स स्क्वायर है मतलब b square minus a square. अब इधर से ये कैंसिल होगा तो क्या हो जाएगा, ये बी स्क्वायर है माइनस ए स्क्वायर, यानी कि b minus a b plus a, और नीचे होगा 2 इंटू बी माइनस ए। ये कैंसिल हो गया, क्या बचा a plus b by 2। तो जिस तरीके से देखें हम लोग सॉल्व करके, तो इसका जो मीन हो आया है a plus b by 2। तो uniform distribution में a plus b by 2 जो है मीन होता है। अब बात करते हैं अगर वेरिएंस की, तो इसका वेरिएंस निकालेंगे। तो बेसिकली हम लोग जानते हैं कि वेरिएंस का फॉर्मूला होता है variance of x equals to होता है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स का square minus expectation of x का होल स्क्वायर। अब एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स क्या है, मीन है। अब मीन का स्क्वायर कर देंगे मतलब इसका स्क्वायर कर देंगे तो हो जाएगा, पर हम लोग को ये वैल्यू नहीं पता है तो इसको निकालना पड़ेगा। लिखेंगे therefore expectation of x square equals to, हम लोग के पास फॉर्मूला है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर का, integration of minus infinity to plus infinity x square है तो यहाँ x square into f of x, ठीक है। मीन में होता था हम लोगों का x into F x और यहाँ पर होगा x square into f x, क्योंकि यहाँ पे एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर है। ओके, तो हम लोग अब इसका वैल्यू निकालेंगे, सिंपल इसी तरीके से निकालेंगे जैसे यहाँ पर था लिमिट, ये इसी तरीके से in minus infinity to a, a to b और बी टू इन्फिनिटी। तो यहाँ पे भी वही सेम चीज़ लिखेंगे, माइनस इन्फिनिटी टू ए, यहाँ डी एक्स भी लिखेंगे, x square into f of x d x plus a to b x square into f x d x plus b to infinity x square into f x d x. Okay, फिर यहाँ पे ये जो केस है इसमें भी ये एफ एक्स का वैल्यू जो है ज़ीरो है, क्योंकि ये ज़ीरो है तो पूरा ज़ीरो, तो यहाँ पे लिख देंगे 0 plus integration of a to b x square. F x का वैल्यू है हमारा 1 by b minus a, f x का वैल्यू यहाँ से आया f x equal to 1 by b minus a, यहाँ लिखें 1 by b minus a plus यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पर भी एफ एक्स का वैल्यू ज़ीरो है, जैसे यहाँ पे था ज़ीरो, अदरवाइज का केस में ज़ीरो था, तो इस वाले केस में एफ एक्स का वैल्यू ज़ीरो मतलब ये ज़ीरो। अब इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ डी एक्स लिखेंगे, 1 by b minus a constant बाहर आएगा। अब एक्स स्क्वायर का क्या होगा, x cube by 3, limit है ए टू बी, इसका वैल्यू हो जाएगा 1 by 3 into b minus a, और ये क्या होगा b cube minus a cube. Okay, इसको सॉल्व करेंगे, इसका वैल्यू हो जाएगा b minus a into a square plus a b plus b square, और नीचे है 3 into b minus a, b minus a से b minus a cancel होगा, यहाँ पे बचेगा a square plus a b plus b square by 3। अब ये जो वैल्यू आया हम लोग का ई ऑफ एक्स स्क्वायर का आया है। अब वेरिएंस निकालने के लिए हम लोग इसमें से मीन का स्क्वायर को माइनस करना पड़ेगा, मतलब इसमें से इसका स्क्वायर को माइनस करेंगे तो हम लोगों का ये वेरिएंस आ जाएगा। तो यहाँ पर ही इसी तरफ देख लेते हैं, यहाँ पे हम लोग इसके बाद यहाँ से देख रहे हैं। ओके, तो variance of x equal to क्या होगा, ये वाला मतलब a square plus a b plus b square by 3 minus इसका स्क्वायर ए प्लस बी का होल स्क्वायर बाई 4। एलसीएम लेंगे इसका, यहाँ पे एलसीएम होगा 12, ये होगा 4a square plus 4ab plus 4b square, और यहाँ पे होगा -3a square minus 3b square, और यहाँ पे होगा माइनस 3 into 2 6ab। Okay, फिर फाइनली क्या आएगा हम लोगों का यहाँ पर a square minus 2ab plus b square by 12। अब इसको सिंपल है a minus B का whole square by 12। Okay, तो ये हमारा मीन है ये और वेरिएंस है ये। एक सिंपल क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे uniform distribution से रिलेटेड। ओके, तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, if x is uniformly distributed in interval -2 less than equal to x less than equal to 2, और हम लोग को फाइंड आउट करना है p of mod x minus 1 greater than equal to half. अब यहाँ क्वेश्चन में दे दिया है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, तो हम लोग को यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड में पता है कि एफ एक्स इक्वल टू होता है 1 बाई बी माइनस ए। ठीक है, अब 1 बाई बी माइनस ए होता है जहाँ पे a less than equal to x less than equal to b होता है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि x जो है -2 और 2 के बीच में है, तो मतलब a का वैल्यू हो जाएगा -2 और b का वैल्यू होगा 2। तो in this question f x equal to क्या हो जाएगा हम लोगों का 1 बाई बी माइनस ए, मतलब 2 माइनस ऑफ -2 यानी कि 1/4। अब एक और कंडीशन था हमारा, तो सिंपल हम लोग यहाँ लिखेंगे f x equal to 1/4 अगर x जो है -2 और 2 के बीच में है तो 1/4, अगर कुछ और है तो 0।
ठीक है, ये हम लोगों का हो गया इस क्वेश्चन में। ठीक है, अब हम लोग को निकालना है P of mod x minus 1 greater than equal to half। तो निकालेंगे हम लोग यहाँ पे P of mod x minus 1 greater than equal to half। इसका वैल्यू क्या होगा, पहले तो हम लोग को मॉड का केस पता है, मॉड का दो केस होगा। अगर मॉड से x minus 1 mod से बाहर आएगा तो x minus 1 होगा और दूसरा में होगा माइनस ऑफ x minus 1, और ये greater than equal to half है। तो यहाँ बगल में हम लोग साइड में देख लेते हैं क्या होगा, x minus 1 greater than equal to half होगा एक केस, और दूसरा केस क्या होगा, minus of x minus 1 greater than equal to half। ये दोनों केस होगा अगर ये x minus 1 mod से बाहर आया तो। इस केस में क्या होगा, x is greater than equal to half plus 1 यानी कि 3/2, और इस केस को सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, माइनस को उधर लेके जाएंगे तो क्या होगा, x minus 1 less than equal to minus half। ठीक है, ग्रेटर देन का साइन लेस देन में हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा x less than equal to क्या होगा, माइनस हाफ प्लस 1 यानी कि 1/2। तो x greater than equal to 3/2 और x less than equal to 1/2, और एक और कंडीशन है ये, तो ये दोनों कंडीशन और ये दोनों कंडीशन मिला के कुल चार कंडीशन हो रहा है। तो हम लोग देखेंगे x का जो वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, तो नंबर लाइन पर हम लोग देखेंगे कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा। तो -2 तो यहाँ है, +2 यहाँ ले लेते हैं। ठीक है, हाफ हमारा ये 3/2 और ये 1/2 होगा। तो ये है। अब दिखा रहा है कि x जो है greater than equal to 3/2, 3/2 से बड़ा मतलब ये इधर जाएगा, और यहाँ इस केस में x less than equal to 2 है, मतलब ये 2 से कम, मतलब ये वाला रीजन है जहाँ पे x रहेगा, एक ये है, और दूसरा क्या है, x less than equal to half, half से कम मतलब ये, और इधर क्या बोल रहा है, x जो है greater than equal to -2, तो greater than equal to -2 मतलब ये। ठीक है, तो एक ये रीजन है और एक ये रीजन है, तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे और यहाँ से इसका वैल्यू निकालेंगे। तो ये इक्वल्स टू क्या होगा हम लोगों के पास, इंटीग्रेशन ऑफ -2 से हाफ, तो -2 से 1/2 fx dx, ठीक है, प्लस एक दूसरा रीजन है हम लोग के पास 3/2 से 2, तो 3/2 से 2 fx dx। अब देखेंगे इसका जो रीजन का है fx का वैल्यू इसमें बिलोंग कर रहा है, मतलब ये जो वैल्यू है x का इन पूरे में है, तो मतलब दोनों केस में हम लोग 1/4 ही लेंगे क्योंकि अदरवाइज के लिए 0 है, तो दोनों में 1/4 लेंगे हम लोग। तो लिखेंगे यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ -2 से 1/2 fx का वैल्यू है हमारा 1/4 dx, plus यहाँ पे लिखेंगे 3/2 से 2 1/4 dx।
ओके, नेक्स्ट क्या होगा, 1/4 बाहर आएगा। सिंपल इस लाइन में लिखते, इधर लिखती हूँ मैं, 1/4 इंटीग्रेशन -2 से 1/2 dx plus 1/4 integration 3/2 से 2 dx। Simple solve कर लेते हैं इसको। यहाँ पे हो जाएगा 1/4 -2 से 1/2 प्लस 1/4 3/2 से 2 1/2 प्लस 2 3/2 है यहाँ पे। इसको सॉल्व करेंगे, आएगा 5/8, इधर आ जाएगा 1/8, तो आंसर हो जाएगा हमारा 6/8 इक्वल्स टू 3/4। तो ये हो गया हम लोगों का आंसर। तो देखिए जनरली हम लोग को इस क्वेश्चन में करने का कुछ नहीं था। हम लोग को पहला चीज़ जो था कि हम लोग uniform distribution क्वेश्चन में बोला है, तो हम लोग को सबसे पहले ये याद आना चाहिए कि यहाँ पे जो है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन का वैल्यू ये होता है। अगर ये होता है तो उससे हम लोग 1/4 निकाल लिए, और फिर जो लिमिट दिया हुआ है हम लोगों का यहाँ पे वो लिमिट, और इस वाले यहाँ पे जो एक्स का लिमिट दिया है वो लिमिट से हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि कहाँ से कहाँ तक एक्स का वैल्यू बिलोंग कर रहा है, और फिर उसको यहाँ पे पुट करके हम लोग सिंपल इंटीग्रेशन से हम लोग वैल्यू निकाल लिए। सो गाइस, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।